नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel Gyan Shyan में। आज बात करेंगे सेवइयों के बारे में कि सेवइयां कैसे बनाई जाती हैं घर पे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कैसे बनती हैं सेवइयां। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं कैसे मशीन में डो लगाया जा रहा है और मशीन को घुमाने पर नीचे से सेवइयां तैयार होकर नीचे आ रही हैं। तो दोस्तों, घर पे जब आप सेवइयां बनाते हैं तो सबसे पहले आपको लेना होगा मैदा। मैदे को अच्छी तरह से छान लेना है। मैदे में आपको ऐड करना होगा गेहूं का आटा और थोड़ी सी सूजी। इन तीनों चीजों को मिक्स करना है और पानी में गूंथ लेना है। अगर आप चाहें तो आप इसे घी में भी गूंथ सकते हैं। दोस्तों, जो आपका डो है वो बिल्कुल सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, बिल्कुल हार्ड होना चाहिए ताकि उसको मशीन में डाला जा सके और मशीन को घुमाते समय अच्छे से सेवइयां निकाली जा सके। तो आप देख रहे हैं हमने मशीन को लगाया है और इसके साथ ही आपको डो को मशीन में डालने से पहले उसको, ये देखिए डो बनाया जा रहा है। अब इस डो को मशीन में डालने से पहले सरसों के तेल में डुबोया जाएगा, फिर इसको मशीन में डाला जाएगा। ऊपर से जब मशीन को घुमाया जाता है तो घूम घूम के घूम घूम के ये नीचे से सेवइयां जो हैं वो बन के नीचे आना शुरू होती हैं। ये देखिए ऐसे ये तेल लगा के डाला गया है डो। अब आप देख रहे हैं मशीन को घुमाया जा रहा है। अब इसे घुमा घुमा के ये देखिए ये नीचे से सेवइयां बन रही है। अब थोड़ा सा सूखा आटा इस पे डालेंगे और इसको निकाल के दूसरी जगह पे हम सुखाने रख देंगे। इसको धूप में या छाया में कहीं भी आप सुखा सकते हैं। दो या तीन घंटे तक सुखाएं, ये बिल्कुल क्रंची हो जाती हैं। तो दोस्तों, आपने सीख ही लिया है कि कैसे बनाई जाती हैं घर पे सेवइयां। ये देखिए एकदम मोटी मोटी सेवइयां हैं, खूबसूरत लग रही हैं सेवइयां, सफ़ेद सफ़ेद। ये बिल्कुल मैदा है। आटा अगर आपने डालना है तो बिल्कुल थोड़ा सा डाल सकते हैं, नहीं तो काली हो सकती हैं आपकी सेवइयां आटे के साथ। तो ये लीजिए दोस्तों, हमारी सेवइयां एकदम रेडी हो चुकी हैं। हमने सिर्फ और सिर्फ दो या ढाई घंटे तक इन्हें धूप में सुखाया है, ज़्यादा धूप नहीं लगाई है और हमारी सेवइयां रेडी हैं। तो दोस्तों, बने रहें हमारे YouTube channel Gyan Shyan के साथ, और भी ऐसे कई वीडियोस हम आपके लिए लाते रहेंगे। तो दोस्तों, गर्मियों का मौसम है, आप भी ऐसे कुछ काम करते रहें, घर पे बने रहें, सुरक्षित रहें। वैसे भी आजकल महामारी का दौर चल रहा है, आप भी अपने घर में कुछ ना कुछ बनाते रहिए।